Good morning all of you. मैं Sunil Sharma, your English teacher. दोस्तों, आपका एडवर्ब वाला टॉपिक क्लियर होने के बाद now I am starting your next topic, active voice से passive voice. It is very important for us, हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। <clears throat> देखो दोस्तों, किसी भी कथन को आप दो तरीके से कह सकते हो। अब कहने का तरीका आपका दो कौन कौन सा हो सकता है दोस्तों। एक तो Active voice जिसमें कर्ता सबसे आगे रहता है, और Passive voice जिसमें कर्म को आगे रख के अपन, ये कर्म प्रधान वाक्य होता है दोस्तों। Active voice की परिभाषा देखें सबसे पहले अपन इनके रूल्स रेगुलेशन नॉर्म समझें, उससे पहले अपन इनकी परिभाषाएं देखो। <clears throat> मेरा ये मानना है कि जो टॉपिक आप पढ़ रहे हो वो तो समझ में तो आना चाहिए कि क्या है, किस तरीके से एग्जाम में पुटअप किया जाता है और अपन को कैसे इसको सॉर्ट आउट करना होता है। जिस वाक्य में कर्ता सबसे आगे हो उसे हम Active voice कहते हैं। सार क्या रहा दोस्तों, कर्ता प्रधान वाक्य को Active voice कहते हैं। इसको संक्षिप्त में ए वी इसलिए कहा जाता है, ए फॉर Active और we for voice. अब देखो, राम क्रिकेट खेल चुका है, अब इसमें राम <clears throat> आपका सबसे आगे है <clears throat> तो राम सब्जेक्ट भी है, लेकिन खेल चुका है इससे पहले अगर आप कौन लगाकर प्रश्न बनाते हो, कौन खेल चुका है, कार्य के करने वाले को कर्ता कहते हैं दोस्तों वाक्यों में, सेंटेंस में, तो राम सब्जेक्ट। अब इंग्लिश भी अपन ने इसकी बनाई, राम हैज प्लेड क्रिकेट, तो राम ही इसमें सब्जेक्ट है। तो आपने देखा कि हिंदी हो चाहे अंग्रेजी, दोनों वाक्यों में आपका सब्जेक्ट ही आगे है। तो ऐसे वाक्य जिनमें वाक्य में सबसे आगे कर्ता हो वो Active voice कहलाते हैं, और Passive voice जस्ट उल्टा हो जाएगा, यानी जिस वाक्य में कर्म सबसे आगे हो, कर्म प्रधान वाक्य को हम Passive voice कहते हैं। Active voice के कर्ता कर्म को यहाँ आगे लाया जाता है। इसको संक्षिप्त में पीवी क्यों कहते हैं, क्योंकि पी फॉर Passive और we for voice. <clears throat> तो ये थी Active voice की डेफिनेशन सबसे पहले। इसके बाद अपन चलते हैं दोस्तों कि कौन से टोटल आपके बारह टेंसेज है, चार प्रेजेंट के, चार पास्ट के, चार फ्यूचर के। उनमें से केवल आठ टेंसों का ही Active voice से Passive voice बनता है। चार टेंस ऐसे हैं जिनका Active voice से Passive voice नहीं बनता है। आपके यहाँ तो बनने वाले आएंगे, लेकिन जैसे आगे चल के कंपटीशन वगैरह में इन चार में से भी पुटअप कर लिया जाता है, वहाँ नो चेंज या क्रॉस का चिन्ह लगाना होता है, पर बच्चे बना देते हैं। तो मैं आपको चलते हुए आगे इसमें बताना चाहता हूँ, <clears throat> knowledge complete होनी चाहिए आपकी, क्योंकि थोड़ा ज्ञान सदैव घातक होता है आदमी के लिए। अभी चार टेंस कौन कौन से हैं दोस्तों, तीनों तो तीनों टेंसों के लास्ट वाले, जैसे प्रेजेंट का सबसे लास्ट में आता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। अब आपको सर हम इनको पहचानेंगे कैसे, इनकी सहायक क्रियाओं से। किसी भी टेंस की पहचान उसकी सहायक क्रिया होती है ज़िंदगी में। Has been, have been tense मैंने पूर्व के ऑडियो वीडियो में पढ़ा है आपको। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस इसकी सहायक क्रिया हैड बीन है। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस सबसे लंबी सहायक क्रिया शैल have been और आपकी will have been.
तो <clears throat> ये तीनों <clears throat> टेंस आप देख रहे हो लास्ट क्या है, और एक फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस जिसकी सेल भी और विल भी होती है। एक एग्जाम्पल भी अपन यहाँ लिया है, जैसे I shall be singing a song in the function. अभी सेल भी से पता चल रहा है कि ये आपका कौन सा टेंस हो गया दोस्तों, ये आपका टेंस हो गया। इस सेल भी आपको बता रहा है कि फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस है। तो देखो दोस्तों, मैंने इसके नीचे नो चेंज लिखा है, समझ में आ रहा है आपको? नो चेंज या नहीं बनता है, क्रॉस का चिन्ह लगाओगे तो इन चार टेंसों में अगर Active voice आता है तो इनका कभी Passive voice नहीं बनता है। ये एक बेसिक नॉलेज है, वैसे आपके बनने वाला आएगा, आपको इस पर ज़्यादा वर्क नहीं करना, लेकिन आगे के लिए नॉलेज रख के चलो तो अच्छी बात है। <clears throat> अब इसके बाद अपन देखते हैं दोस्तों क्या है, इन चार टेंसों के अलावा उपरोक्त यानी ऊपर लिखे हुए, निम्नलिखित यानी नीचे लिखे हुए, इन चार में से तो बनेगा ही नहीं। और दो सेंटेंस और होते हैं, जैसे इन चार टेंसों के अलावा अकर्मक वाक्यों का भी नहीं बनेगा। अब आप कहोगे सर अकर्मक वाक्य कौन से और सकर्मक वाक्य कौन से, मैंने यहाँ ठीक से मेंशन कर रखा है दोस्तों। सकर्मक वाक्य वो होते हैं जिस वाक्य में क्रियाएं अपने साथ कर्म लाती है, यानी जिस वाक्य में कर्म होगा उसी का Passive voice बनेगा। जैसे राम क्रिकेट खेलता है, राम प्लेज क्रिकेट। अब इसमें क्रिकेट जो आपका है ये ऑब्जेक्ट है, इसका इजी गोइंग Passive voice बन सकता है, cricket is played by Ram, बन गया आपका आराम से। तो दोस्तों जिस वाक्य में कर्म होगा उसी वाक्य का Passive voice बना सकते हो, और कर्म को लाने का कार्य कौन करेगा, क्रिया ही करेगी हमेशा वाक्य में। ज़िंदगी में ध्यान रखने की बात है, मुख्य क्रिया ही कर्म को लेके आती है। और जिस वाक्य में आपका कर्म नहीं हो, कर्म नहीं हो वो अकर्मक वाक्य होगा। जिस वाक्य में क्रियाएं अपने साथ कर्म नहीं लाती है वो वाक्य अकर्मक होता है। तो जैसे इसको इंग्लिश में ट्रांजिटिव सेंटेंस बोलते हैं, और जिसमें कर्म होता है उसे ट्रांजिटिव सेंटेंस बोलते हैं। <clears throat> अब राधा नाच रही है, अब इसमें राधा सब्जेक्ट है, नाच रही है मेन वर्ब है, इसकी इंग्लिश भी बनती है तो राधा इज डांसिंग। अगर एक एक वर्ड को अपन देखें, राधा सब्जेक्ट है, इज हेल्पिंग वर्ब है, डांसिंग मेन वर्ब है। तो इसका देखो आपने इधर अलग से मैंने दिखा रखा है, इसका नो चेंज कर रखा है दोस्तों, क्योंकि इसमें क्यों नो चेंज कर रखा है मैंने इसको, क्योंकि इसमें आप देख रहे हो कि आपका कर्म नहीं है। Passive voice बनाते हैं <clears throat> तो कर्म को ही सबसे पहले उठा के ले जाते हैं, तो कर्म नहीं होगा तो कैसे बनेगा। इससे आगे अगर अपन देखें तो Active voice तीन प्रकार के होते हैं दोस्तों। साधारण Active voice जो कर्ता से चालू होते हैं, बहुत सिंपल है, साधारण आगे तो सारे आ जाएंगे। अब तक अपन ने देखा है कि किस किस का नहीं बनता, चार टेंसों का नहीं बनता और अकर्मक का नहीं बनता। अकर्मक वाक्य जो होते हैं इंट्रांजिटिव सेंटेंस, जिनमें कर्म नहीं होता है। सकर्मक तो वो होते हैं जिनमें कर्म होता है, उनका तो बनता है दोस्तों। अब जिनका नहीं बनता है उनको अपन ने देख लिया, अब बनता है तो कितने प्रकार के बनते हैं, साधारण Active voice, मुख्य क्रिया वाले Active voice और डब्ल्यू एच वाले Active voice. अब इसमें आपको समझना क्या है दोस्तों, अब इसमें समझना ये है डब्ल्यू एच वाले Active voice W H word से ही चालू होते हैं, डब्ल्यू एच फैमिली से, what, when, where, which, how, how many, how much, how far. और मुख्य क्रिया वाले मुख्य क्रिया से चालू होते हैं। पर अपन को सबसे पहले साधारण Active voice को Passive voice में बदलने के नियम देखने हैं। साधारण आ गए तो इजी गोइंग सब आ जाते हैं। एक बार बच्चे को बुक पढ़ना आ जाती है, रीड करना आ जाती है, तो नाइन्थ की पढ़ सकता है, थर्ड की पढ़ सकता है, एमए की पढ़ सकता है, तो ठीक वैसे ही है। अब मैं अपनी नेक्स्ट क्लास में कल आपके जो ये काइंड्स ऑफ Active voice है, ये तीन तरीके के होते हैं, इनमें से कल पहला वाला पढ़ाऊँगा। पहले वाले के ही सबसे ज़्यादा टेन रूल्स हैं और बाकी तो दो दो रूल्स के हैं, जैसे मुख्य क्रिया वाले और डब्ल्यू एच वाले। आज मैंने इनकी पृष्ठभूमि बताई है, इनकी डेफिनेशन बताई है और किन का Active voice से Passive voice बनता है, किन का नहीं बनता है। मैं दो पेज का आपको पीडीएफ भी डाल रहा हूँ, इसको एज ए होमवर्क आपको समझते हुए written in your notebook and send me my personal WhatsApp number after five P M. Okay, go ahead, best of luck.